हेलो स्टुएंट आज का जो मेरा सेशन है वो उन स्टुएंट के लिए है जो 10 या 11 ग्लास में इन फैक्ट 9 10 या 11 ग्लास में हैं और आप अपनी लाइफ में जो भी केरियर बनाना चाहते हैं बेसिकली यह जो सेशन में ले रहा हूं वो डिफेंस एक्जाम प्रप्रेशन के लिए रहा हूं क्योंकि आप लोगों ने मुझे बोला है इन फैक्ट पिछले कई समय से आप बोला है कि सब्सक्राइब करना चाहिए तो यह कंप्लेटली सेशन जो है वो डिफेंस के लिए के हैं बट मैं बोलना चाहूंगा कि अगर आप किसी और भी कॉम्टेटी एक्जा अगर हम किसी एक्जाम की टाइमली प्रेशन करते हैं तो हमारा कॉंफिडेंस अपने आप बढ़ता है और यही एक इंपॉर्टेंट चीज है कि स्टार्ट कब से करना चाहिए प्रेशन तो सबसे पहले मैं एक चीज बोलूँगा प्रेशन हमेशा उस दिन से साट करना चाह इस दिन आप यह डिसाइड करने कि आपको क्या करना तो तो तेंथ और लेवनत वाले स्टूएंट को मैं एक बार बोलना चाहूंगा 9th 11th वालों को कि आप लोगों को अगर डिफेंस पर जाना है तो क्या क्या करना होगा यह सेशन मैं बेसिकलीी डिफेंस को लेके ले रहा आप timely अपना institute जोईन कर सके क्योंकि आप देखिए पिछले कुछ समय से हमारे पास online बच्चे जोड़े थे फिर last day से classroom में बच्चे आना चालू हुए और वो बच्चे आना चालू हुए जिन्होंने 12th कर लिया था यानि 12th pass out student NDA के लिए आना चालू हुए तो जो जो problem मैंने उनके साथ face की है या जो मैंने देखा है उसको देखते हुए मैं आपके साथ बहुत सारी चीज़े share करूँगा और मैं बिल्कुल sure हूँ कि ये जो मैं आपके साथ अपने experience share कर रहा हुँ ये आपको बहुत help करेंगे और आप समय रहते हुए अगर आप preparation start कर देंगे तो आपको पीछे मुड़ के नहीं देखना होगा सबसे पहले एक चीज़ याद रखिएगा कि मैं किसी भी session के पहले आज कर लिए बोलने लगाओ कि इन session का मतलब आपको अपने उपर प्रेशन नहीं लेना बलकि अपने उपर का प्रेशर रिलीव करना होता है क्योंकि जब हम लेड कोई चीज की preparation start करते हैं तो एक्च्व में हम पर pressure आता है अगर हम preparation timely start कर दें तो हमारा pressure अपने आप खतम हो जाता है तो अब मैं बात करना चाहूँगा कि अगर हमारा dream NDA या NA है यानि अगर हमारा field defense है तो defense में जाने के क्या क्या तरीके हो सकते हैं कब से उसकी preparation start करना चाहिए और क्या क्या qualities आपको develop करना चाहिए क्योंकि इंडिया में एक defense बहुत ही अच्छी field है defense एक prestige field है आप मैंसे करें लोगों की feeling होती है कि आप army में या navy में या air force में जाके country के लिए कुछ करें no doubt इस ते अच्छा कुछ भी नहीं हो सकता और आज की date में ना केवल salary ना केवल facility हर चीज़ अच्छी है पर फिर भी मैं बोलूगा कि अगर आप salary facilities को देखके जाना चाहते है defense में तो नहीं जाएए defense में केवल उनी दोगों को जाना चाहिए जो actual में एक soldier जैसी सोच रखते हैं उनके लिए ही ये defense field बनी है और इसलिए अगर हम समझें कि defense में कितने बच्चे हर साल select होते हैं क्या क्या तरीके हैं तो मैं बहुत डीटेल में आपके साथ this session discuss करने वाला हूँ इसलिए session को पूरा end तक जरूर देखिएगा जिससे कि जो जो आपके doubts है confusion है वो सब दूर होंगे और फिर भी session के पाथ कोई doubt आए तो आपना question भीजिए बें sessions irritated भी जो आप doubt भीजिएंगे उसका भी मैं आपके साथ discussion करूँगा सबसे पहले अगर हम बात करेंगे defense में जाने के क्या तरीके हैं तो defense में जाने के लिए हमारे पास रास्ते खुलते हैं 12th exam से और उसके बाद फिर ये आप graduation तक चलता जाता है अगर आप class 12th में हैं तो class 12th में रहते हुँ आप NDA या NDA मतलब naval academy इसका entrance exam देते हैं इसके लावा year force के लिए X, Y group के लिए exam होता है ऐसे ही अगर 12th में आपके 70% प्लस है PCM में तो आप direct TES के लिए apply कर सकते हैं technical entry के लिए apply कर सकते हैं अगर आपने IIT का भी exam दिया है तो आप Navy Tech के लिए apply कर सकते हैं यानि ऐसी बहुत सारी information जो हमें पता ही नहीं होती है तो मैंने जब यहाँ पर बच्चों को देखा तो मुझे यह लगा जो मैंने face कि कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनका 12 में percentage डाउन हो जाता है कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो IIT का exam में ही नहीं देते हैं भले आपको IIT नहीं जाना पर क्यों देना है वो बताना चाहूंगा तो अगर इसकी information क्यों ना timely दी जाए तो आप समय रहते हुए अपनी preparation स्टार्ट कर दें एक और बात बोलना चाहूंगा कि इंडियन defense में जाने के लिए अगर आपके पास PCA में तो बहुत अच्छा है पर non-PCA मतलब non-mass वाले बच्चे भी जा सकते हैं पर उनके लिए उसके बाद एक ही field होती है वह है army तो ऐसे में मैं एक बात बोलना चाहूंगा especially 10th or 11th student के लिए कि अगर आप सब्जेक्ट ले रहें तो आप PCA में अगर आउट करेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा क्योंकि अभी मैंने देखा जैसे कुछ बच्चे जो commerce वाले हैं उन्होंने भी join किया पर उनको बहुत problem आती ही mass में भी physics में भी chemistry में क्योंकि science सब्जेक्ट से test में नहीं होते तो ऐसे में मैं एक चीज़ बोलना चाहूंगा कि अगर आप defense में जाना चाहते तो आप physics chemistry mass लेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा या at least mass option subject जब लें क्योंकि जब हम entrance exam की बात करते हैं mass एक compulsory subject हो जाता है 12 के बाद अच्छा 12 के साथ जो होता है एक्जाम होता है और फिर 12 के बाद अगर हम बात करें तो फिर आगे जाके CDS और graduation level पे बहुत सारे अलग-अलग जगे पे SSP होते हैं यानि अगर आपने ये सोच लिया कि आपको defense में जाना है यानि अगर हम देखें कि नेवी में जाने के लिए करीब-करीब 17-18 अलग-अलग तरीके हो सकते हैं बट 12 के समय तक कम होते हैं 12 के बाद graduation level पे ज़्यादा होते हैं यानि अगर आप NCC certificate है C certificate आप direct apply कर सकते हैं अगर आपका 12 में percent अच्छा है तो कर सकते हैं B में percent अच्छा है तो कर सकते हैं Egression में percent अच्छा है तो कर सकते हैं और ये सब तीनों stream में कर सकते हैं आर्मी में, defense में, आर्मी में या Air Force में या Navy में तो अब मैं बात करना चाहूँगा कि आपको क्या चीजे हैं जिसको समय रहते हुए डवलप करना चाहिए क्योंकि आप रिटन एक्जाम तो समझ लेंगे पर एक आपको SSB भी देना होता है और SSB में क्या कॉलिटीज आपके अंदर होना चाहिए वो चीज समझ ये कई बच्चे लेटा निकाल लेते हैं पर SSB में आउट हो जाते हैं या कई बच्चे लेट में प्रेशन स्टार्ट करते हैं इसलिए उनके NDA के अटेम खतम हो जाते हैं बस मेरा ये कहना है कि अगर जाना है तो समय रहते हैं प्रेशन स्टार्ट करें क्योंकि एक चीज में आपको बताना चाहूँगा गुरू कुल में बहुत सारे ऐसे बच्चे भी जो ऑनलाइन कोर्स से तेंथ से ही जुड़ गए तेंथ और लेवन से और मैं बिल्कुल शोड़ हूँ कि अगर इन्होंने वो चीज करी जो मैंने इनको बोली है तो इनको फर्स सटेम में ही आराम से रिटर्न भी निकालेंगे तो अब मैं आपको बताना चाहिए तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि और याद रखेगा 12 के समय NDA की जो प्रिप्रेशन होती है उससे आप चाहिए वो XY गुरूप हो चाहिए कोई भी हो आप सभी तरह के एक्जाम निकाल सकते हैं जैसे ग्रिविशन में अगर किसी ने CDS की प्रिप्रेशन किये तो डिफरेंट डिफरेंट जो जो एक्जाम के नेचर की बारे में इस एक्जाम के नेचर के बारे में तो सबसे पहले NDA के लिए लगवख 69.5 से 99.5 के बीच में आपकी एज होना चाहिए अगर आप इस एज के हैं तो आप लेजीबल है उसमें वो डेट आप दी रहती जनवरी और जून उस डेट के एक्वार्डिंग का होता है जिसमें 11 और 12 का मैस होता है और एक होता है जी एटी का पेपर जिसमें की जी एस होता है सबसे पहले 200 मार्क्स का लगवख जी एस होता है 200 मार्क्स का 100 मार्क्स का फिजिक्स होता है 50 मार्क्स का केमिस्टी मालो और 50 मार्क्स का बायो यानि यह टोटल जो होता है 300 म और जब कोई बच्चा रिटन क्लिया कर लेता है इंडिविजन दोनों के कट अफ चेक किये जाते हैं अगर कोई बच्चा नॉर्मली 110 120 130 हर साल के पेपर डिपेंड करते हैं इस रेंज में लाता है तो मैस का कट अफ क्लिया करता है और इसमें 180 से 250 के बीच में जो भी कट अफ फिर बच्चे SSB के लिए जाते हैं और SSB का आपका प्रोसेजर होता है फाइब डेस का जो मैं आपके साथ डिसक्स करना चाहूंगा इसमें फिर आपकी वो कॉलिटी देखते हैं कई लोग बहुत जाता कंफिजन में होते हैं कि SSB मतलब ग्राउंट टेनिंग मैं आपको बत SSB में सिलेक्ट होता है आप इस चीज को समझने की कोशिश करिए जैसे अभी आपने एक चीज देखी होगी कि हमारा एक सोलजर जो मैं हर्मी आफिसर पाकिस्तान की बॉर्डर पे गिरा अमिनंदन उसने कितने ती सेकंड के डिफरेंस के वैसे वह बॉर्डर में चला गया पर सबसे पहले उसने क्या किया सारे डॉकॉमेंट को डिस्ट्रॉइ किया खा गया उसके बाद जो भी टॉर्चर हुआ गा जो भी कुछ हुआ गा इसके बाद भी देखी कैसे बापिस है यानि मेंटली कितना स्टॉंग रहा होगा इसी वज़े से वो सारी चीजों को फेस क एक अच्छे soldiers में एक अच्छे officers में आए तो आपको इसका फाइदा मिलेगा अब बात करते हैं कि क्या चीज है तो number one कि हमें क्या-क्या quality डवलप करना चाहिए अगर हम defense में top level पे जाना चाहिते हैं officer level पे तो just like हम खुद भी officer like सोचे हम एक major एक करनल की तरह सोचना चालू करें वो एक qualities है और याद रखेगा कि अगर आप सोचते हैं IIT एक example दे रहा हूँ IIT और NDA साथ हो सकता है तो मैं बोलूगा IIT में अलग चीज़े NDA के लिए अलग quality लगती है या medical के लिए हर exam में different quality होती है इंडिये में एक बच्चा वो जो calendar है वो सबसे अच्छा होना चाहिए मतलब अगर आप किसी sport से जुड़े हैं बहुत अच्छी बात है आपकी general knowledge बहुत अच्छा होना चाहिए आपको current affairs अच्छा होना चाहिए आपको world history पता होना चाहिए आपको इंडिया में world map की पूरी exam की जैसे हम IIT की बात करें तो हमारा physics chemistry math बहुत अच्छा होना चाहिए हम subject को अच्छा command करें पर जब हम defense की बात करते हैं तो हमारा in all personality check होने वाला है इसलिए हमें कुछ habits को change करना होगा अब मैं बात करता हूं लगवग every year 2.5 से 3 legs के बीच में बच्चे अपयर होते हैं एक बार के exam में अब समझेगा जो मैं आपको बता रहा हूं data इसमें से लगवग 7 to 8000 के बीच में first round में select होते हैं और इसमें से लगवग केवल 350 से 380 के बीच में final SSB में selection होता है यानि आप खुश सोचें कि तीन लाख लोगों में केवल 300 से 400 बच्चे select होते हैं मतलब percentage कितना क हैं यह बात मुझे लगता आप समझ सकते हैं लगवग हजार बच्चे में एक approximate बता रहा हूं 1000 स्टूइंट में से केवल एक student select हो पाता है यानि आप सोचिए अब आप यह सोचिए हो सकता आप सोचें tough है मैं बोलूगा exam tough नहीं है actual में वह एक बच्चा वो होता जिसमें व यानि आपकी management quality कैसी है willpower कैसी है mentally कैसे strong हो यह सब बात है इसलिए कई बार जब बच्चे 12 से preparation start करते हैं तो first second attempt नहीं हो पाता है इसलिए वो कई बार एक बार दो बार तीन बार चार बार देते हो कभी कभी last attempt तक नहीं होता है इसलिए फिर उन्हें CDS या आगे के लिए दे इखना होगा यही चीज मैं इस session के तुरू आपको देना चाहिए ना बहुत ही strongly message कि आप इस बात को समझ जी अगर आपका dream क्योंकि मैं इस बार 10th 11 बाले बच्चों के लिए हर एक topic पर अलग अलग session लोगा जो आपके problems है पर जिस topic पर लोगा पूरे समय उसी पर बात करू बाते हैं 10th 11 बाले बच्ची मैं एक बात आपको बहुत क्लियर कर दू कि SSB की training उस दिन से start होती जिस दिन आप ही सोचते हो कि आपको defense में जाना बट उसके लिए classroom की जववत पहले नहीं बादने पड़ती है जब आप रेटर निकाल लो उसके पहले क्या चीजे हैं जो जादा psychological और mental testing होती है आप टीम को कैसे manage करते हो आपका way of talking क्या है आपका group में performance कैसा है आप group में जब group discussion होता है तो आप उसमें कैसे perform कर रहे हैं आपकी body language क्या है आप क्या सोचते हो आपको image दी जाती तो आपको क्या story लिखते है situation को कैसे handle करते है tough situation को handle करना आता है कि नही मैंने अभी एक बहुत अच्छा नाम लिया आवी नंदन जी का आपने देखा कि उन्होंने किस तरह से अपने आपको किस situation में handle किया वो अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज है और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो हमारे हाँ जिनको परंभीर चक्र मिला हुआ उनकी story को उतारिए उनके जीवन को देखिए हो सके तो किसी आर्मी कैम्प में जाके देखिए अगर आपके आसपास कोई आर्मी परसन रहता हो या कोई defense परसन रहता हो उनके साथ कुछ समय बिताइए उनसे discussion करिए अपने आपको धंक से डालना चालू करिए इंडिया में और वर् मत सोचो कि हजार में एक ही का होता तो क्या होगा मैंने फिर बोला कि हजार में एक का होता है और इसलिए एंडिया कई बार कुछ बच्चों को बारवा देना पड़ता है यानि आप सोचे कि एक साल में दो बार होता ही इसलिए first time नहीं हुआ वो quality अगर उनको नहीं मिली आपको भरपूर देते हैं यानि एंडिया के बाद भी नहीं हुआ ग्रेशन लेवल पर आजाओ बर आपका ड्रीम के लिए होना चाहिए कई बच्चे कई लोग ऐसे मिलेंगे आपको इंडियन आर्मी में या डिफेंस में मैं आर्मी बर्ड निकल जाता है मैं डिफेंस की बात कर रहा हूं जिनके बारे में आप पढ़ेंगे तो कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने आठट दददस ऐसे बी के बाद सेलेक्ट हुए और बाद नोनोंने सेना में वह काम कर दिखा है जिससे उनको परम्विल चक मिला ऐसे लोगों की जीवन को पढ़िए उनके जीवन को उतानने की कोशिश करिए क्या जीवटता थी क्या चीजे थी उनकी वह समझने की कोशिश करिए तो यह एक चीज अगर आपने डबलब कर ली यानि आप SSB कर रहे हैं रिटन टेस्ट के लिए आप अपने फांडेशन पर बहुत करिए बेसिक चीजों को पढ़ना चालू करि अगर आपका मीडियम हिंदी है तो इमीजेटली इंग्लिश मीडियम में आजाएए क्योंकि डिफेंस में 300 मार्क्स के बाद सेकंड नंबर पे होता है इंग्लिश इंग्लिश क्यों होता है समझ यह क्यों कि आप टॉप रैंक पे जा रहे हैं आपको बहुत सारी अलग-अल लेंग्वेज होती है दूसरा आपको वर्ल्ड में कहीं पर भी जाना पड़ सकता है तो ऐसे केस में इंग्लिश एक बहुत इसलिए कंपसरी रखे जाती है आप अगर ग्राउंड लेबल पे जा रहे हैं तो जो ही नहीं है इंग्लिश इंग्वेज हो जाता है इसलिए आप जाता है कई बच्टे ही हमीन वाले पूछते हैं आते हैं प्राउमन फेस करतें करते हैं और अयू causal हिन्दी में होता है मैं आपको बता दो अब्राहिए कर आपको सब को एक बात बोलूँगा, अगर आपने 10 तक Hindi मीडियम पढ़ाई की है, तो भी इमिजेटली English मीडियम में शिफ्ट हो जाएं, भले ही प्राउलम होगी अभी एक दो साल, पर वो प्राउलम के बात आप आगे जाके उसका फाइदा लोगे, यहां पर जब बच्चे हमारे आ कि सार आप बोला है, वो तो पेपर तो Hindi में भी आता बिल्कु सही, पेपर याद रखी Hindi English में भी आता पर English के कोश्चे हैं नहीं नहीं आते हैं, तो पेपर के लिए नहीं नहीं पढ़ना, आपको आगे SSB फेस करना है, तो मैं बिल्कु क्लिर रहता हूं इस बात में, इस व कोलम ही खतम हो जाएगी, तो आपको आप क्या क्या करना है, जरा मैं बता दू कि नंबर वन मैस पर बहुत स्ट्रॉंग करना है, तेंथ की मैस पर भी लेवन्थ की बिल्कुल बेसिक लेवल से पढ़ना, मैं भी कुछ एक पर्टिकुलर टॉपिक की लाइप क्लास भी लेवल तक क्या आती है, केमिस्ट्री थोड़ा सा लेवन वाखी 10 की और बायो तो 910 की आती है, या नि आपके लिए 910 की, दो बुक बहुत इंपॉर्टेंट है, एक साइंस की बुक, एक सोशल साइंस की बुक, ये दो बुक आपको किसी को नहीं देना, वो भी NCRT की, अग दूसरा, आप NDA के प्रिविए सेर की कोई बुक ले ले जिसमें कोशन हो पिसले 15 साल के, जिससे की आप उस पार्टन की एक्शुल स्टेडी कर पाएं, इसलिए वो बुक ले ले, तो मैं हाँ पर बोलना चाहूंगा कि ये एक चीज हुई, दूसरा, निउज पेपर की आप आपको आदत होना चाहिए रीडिंग की, और निउज पेपर हिंदी निउज पेपर नहीं पढ़ना है, इंग्लिश निउज पेपर ही पढ़ना है, जब आप अपनी हैबिट्स को चेंज करेंगे, तो उसके रिजल्ट लॉंग तम में लेंगे, शॉट तम नहीं, याद हुआ वो नहीं, वर्ल्ड में क्या हो रहा है, वर्ल्ड हिस्ट्री, करेंट अफेर्स कि क्या-kya चीजे हो रहे हैं, उनके प्रॉपर नोट्स बनाके चलिए, हाई-लाइटर पैल लेके चलिए, पेपर में हाई-लाइट कर दिए, और उसके बाद कॉपी में नोट्स बनाके मैं बोला हुना कि डिफेंस में जाने के लिए आपका पस्नालिटी आपका अलग होना चाहिए लेविन आइटी जाने के लिए बिल्कु अलग होना चाहिए अगर आपने इस अब चीजे करी तो आप रिटन टेस्ट के साथ कहीं न कहीं SSB की प्रिप्रेशन भी कर रहे हैं आप तो आपको A to Z cricket के बारे में पता होना चीज़िए अगर आपकी होंकी होगी है तो होकी के अवारे में और इसलिए मैं आपको बोलूँगा कि अगर आप एक कोई गेम जोइन कर सकते हैं कोई फिजिकल गेम तो बहुत अच्छा होगा नहीं तो कम से कम रनिंग रेगुलर होन महुल पटेल का आप देखना उसका 12 में परसेंट बहुत कम था उसके बाद भी वो फाइनली SSB में सेलेक्ट हुआ वो फुटबॉलर और उसकी बॉड़ी लेंगविज बहुत पॉजिटिव थी क्योंकि प्लियर था तो वो अलग से देखता था रेफ्लेक्ट करता था वो ची होने के फायदे क्या होता है वो बताता हूं तो आपको यह चोटी चोटी चीजों पर वकाउट करना चाहिए जब आप यह वकाउट करेंगे आप जैसे माली जैसे सब्सक्राइब बॉर्डर फिलिम थी कारगल के ओपर विलिम बनी हुए ऐसी मुवीज को देखिए समझ जि कंसिप बना के पढ़ना है यह चोटी चोटी हैविट्स को अगर आपने डवलप किया तो क्यों नहीं आपका फरस्ट अटेब में होगा और क्यों नहीं ऐसे सेलेक्शन होगा कोई रीजन ही नहीं है अपने आप से पूछी कि जो बच्चे रिजेक्ट होते हैं वो आपको सम मतलब डिफेंस में जो लोग रहते हैं जब भी कभी कहीं प्राउलम होती है वो हर जगें हेल्प करने पहुचते हैं यापका कितना है आप परिवार के साथ कैसे रहते हैं चूटी चूटी बात हैं जो डवलब करनी अब बात आती है कि इस सब के साथ में एक चीज बोलना च के लिए टेक्निकल एंट्री के लिए बट नॉलमली एटी परसेंट वाले बच्चों का कॉल आता है और अगर आपके 85 अवाव हैं तो कॉल आएगे यानि आप डारेक्ट SSB में जा सकते हैं विदाउट रिटन दिये और जितने बार NDA दे सकते हैं उतने बार TAS दे सकते हैं यानि अगर आपने समय रहते हुए ये बात समझ ली तो कई बच्चे जो आए हुए बिचारे उनके 12% कम होगा उनके पास option खतम हो गया अगर ये बात पहले से कई बच्चों ने मुझे बताए कि सार हमें पता ही नहीं था कि ऐसा भी होता है तो अगर आपको ये information है timely तो मै अगर ये समय रहते हुए तो ये पॉसिबल है अगर ये समय रहते हुए तो ये पॉसिबल है अब मैं बात करता हूँ पहला तो ये फायदा आप डिरेक्ट SSB के लिए दूसरा advantage दूसरा main advantage कि अगर 12 में 90% है या 12 में 90% आता ही उसके जिसका syllabus complete होता है अच्छे से syllabus complete होता है जिसका base preparation अच्छा होता है और जिसका base preparation अच्छा होता है वो NDA के paper को बहुत easily निकाल सकता उसमें कोई doubt ही नहीं कोई doubt नहीं है undoubted बात बोला हूं कि आप आराम से return test निकाल सकते हो क्या quality develop करनी है वो भी मैंने बताई तो इसका मतलब यह हुआ कि अगर हम अच्छे से समय रहते हुए पढ़ाई करेंगे तो हम अपने आपी जो मैंने इसलिए लिखा है confidence level आपका अपने आप इतना है होगा कि आ पहला exam दे रहा होगे वो आपके लिए कर चुके होगे केवल problem मुझे यहाँ पर जब बच्चे आते हैं उनके साथ एक ही दिखती है problem यह नहीं कि उनको प्रॉल्म यह नहीं कि वह महनत नहीं करना चाहते problem यह कि उन्हें समय रहते हुए कोई बताने वाला नहीं था या पता बच्चे को एक सेकंड की वैलू पता होना चीए एक सेकंड का डिसीजन आपकी जान बचा सकता या जान ले सकता आपकी इसका मतलब है कि action is most important word और लोग problem यही होती कि बच्चे आते हैं देर से जाकते वो action नहीं लेते सोच तो लेते 9-12 में कि हमें defense पे जाना है पर उसके इनिशेटिव हैं वो action अगर ले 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 तो अपने धीरे-धीरे उनकी body language ऐसी हो जाएगी कि जब आप SSB में जाओगे तो आपको चेक कर रहा होगा वह आपको वैसी सेलेक्ट करें वो चेक क्या कर रहा होता है आपको क्या लगता है वो चेक यह कर रहा होता कि इस बंदे का confidence level, mental level, psychological level कैसा अगर यह बंदा बहुत strong है यह हर situation को handle कर सकता है वो ले ले लेंगे आपको अब मैंने आपको बोला कि जैसे राज है महुल पटेल की बात कर रहा हूँ उसके 12 में 48% के बाद भी लिया कई बच्चे 80% के बाद भी सिलेक्ट नहीं होते इसलिए मैं आपको समय रहते हुए बाते बता रहा हूँ कि इन छोटी-छोटी बातों को अगर आपने अनलाइज कर लिया तो आपके लिए अच्छा होगा आप यह सुनके कि राज के परसेंट कम आए यह सोचो कि मैं कम परसेंट पे भी निकालूंगा इस अच्छा यह आप गैसे अपने अंदर उतारिए और इस तरह के सेशिंस अब आपको बहुत रेगुलर मिलेंगे क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अगर 10th 11th में हमने राइट एक्शन ले लिया तो 12 के बाद जो पहला अटेंप्ट होता है उसके बाद SSB भी आप पहली बार में हो तारिद से आपने आपको साइकलोजीकल त्यार करना है किस रेख़िए करने के बदलने होंगे विल्कूल याद रखिए कि जो soldiers होते हैं जो army में लोग होते उनकी लिदो आपको बहुत disconnect करना होगा लोगों से बहुत अलग लाइफ आपको जीने की आदट डालनी पड़ेगी और आप हर situation को अगर handle कर सकते हो तो समझ लो आप defense के लिए बने और अगर आप हर situation को वेस्ट नहीं कर सकते तो defense के लिए नहीं बने तो मैं यहाँ पर इतना ही 12 में 100% syllabus कवर करो जिससे कि आप 90 प्लस परसेंट करो जिससे आप डारेक्ट भी SSB देपो एक चीज़ अगर आप class 10 में हैं तो भी आपको basic से पढ़ी करके यह चीज ध्यान रख नहीं और 10 वाले बच्चों को बोलूँगा 9 10 की सोशल साइंस अच्छे से करें 11 वालों को बोलूँगा 9 10 की उठा के एक पूरी लर्ण कर लें प्रिवियस एर के NDA के पेपर को जब देखें आदा पेपर तो आपको वैसी बन जाएगा मैंने भी solution डाला आप देखो के तो आपको समझ में जाएगा 50-60% पेपर तो आपको वैसी देखके समझ में लगेगा और फिर जब आप जनल स्टेडिज देखोगे हिस्ट्री, पॉलिटी, जोग्रफी तो आपको समझ में आएगा आपको किस धन से पढ़ना है बिल्कुल अभी से पहले समझिए कि पढ़ना क्या है कैसे लाइफस्टैल को देखना है और फिर आपको प्लेशन स्टार्ट करिए आप जो भी आपके डाउट हैं आप मुझे भेजो मैं अगला जो सेशन लूँगा इसमें जो भी आपके इस सेशन में रिरेटेट कंट्वीजन एडाउट होंगे और मैं आपके साथ डिस्टिस करूँगा थैंक आप देबेस्ट जेहिन